हेलो फ्रेंड, मैं anand raj आप सबको भी देखिए आज हम Hindi Pedagogy का क्वेश्चन लेके आए हैं आपका। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज हम एक जनवरी का क्वेश्चन लेके आए हैं 2022 में जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ था। देखिए इससे पहले हम 16 तारीख का, 20 तारीख का, फिर आपका 21, 22, 23, 24, फिर उसके बाद हम 27, 28, 29, 30, 31 इतना का हम डाल दिए हैं Hindi Pedagogy का, समझे, पेपर वन का। आज हम एक तारीख को लेके आए हैं, एक तारीख का क्वेश्चन लेके आए हैं। क्वेश्चन है आपका कि यदि शिक्षक, पहला 106 नंबर क्वेश्चन है पहला, कि यदि शिक्षक विद्यार्थियों को शब्दावली सीखने में मदद करना चाहते हैं तो निम्नलिखित में कौन सा तरीका सबसे प्रभावी होगा। देखिए आपको पता होना चाहिए कि शब्दावली यानी कोई उसको शब्द सिखाना है तो सबसे अच्छा कौन हो सकता है। देखिए बच्चा के लिए जो चीज़, देखिए ड्रिल तो होगा नहीं, उसको बार बार एक ही चीज़ को बार बार करवाइएगा तो बच्चा क्या कीजिएगा, वो नहीं सीख सकता है, समझे। और यहाँ पर पाठ्य पुस्तक तो होगा नहीं, और लिखित अभ्यास के द्वारा भी बच्चा नहीं सीखता, लेकिन कहानी और चित्रों के द्वारा बच्चा वो शब्द को सीख सकता है। जैसे आप देखते होंगे अभी A for apple, B for ball, यानी ए, उसको ए सिखाना है या एप्पल का उसको शब्द सिखाना है, देखते हैं तो उसको एप्पल से कराया जाता है कि बच्चा को लगता है कि हम ये नहीं सीख रहे हैं, हम एप्पल के बारे में जान रहे हैं, समझे। बी फॉर बॉल, अब पहले हम लोग ए बी सी डी ऐसे पढ़े थे, लेकिन अब कैसा होता है, A for apple, B for ball, यानी बच्चा को कोई चीज़ से कोरिलेट करके समझे उसको, तो ये कहानी और चित्रों के माध्यम से ही हो सकता है, समझे, बच्चा ये कर सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका 106 का, तो एक नंबर हो जाएगा, समझे। दूसरा क्वेश्चन है कि बहुभाषावाद शिक्षा का एक ऐसा संसाधन है जिसका उद्देश्य क्या होता है। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि अंग्रेजी या नौकरी वोकरी वाला बात तो ये करता नहीं है, और शास्त्रीय भाषा में पढ़ाना नहीं है, छह शास्त्रीय भाषा होता है, याद रखिएगा, समझे। कौन कौन है तो याद रख सकते हैं, संस्कृत सब कुछ देता है, कौन सा आपका शास्त्रीय भाषा है, संस्कृत, कन्नड़, उसके बाद तेलुगु, तमिल, मलयालम, संस्कृत 2 3 4 5 और उड़िया, उड़ीसा में उड़िया या जो भी है, छः होगा आपका क्या है आपका शास्त्रीय भाषा। तो ये भी आपका होगा नहीं, बच्चा को बहुभाषा में हम उसके अपने भाषा में सिखाते थे, दोनों कट गया। अधिक से अधिक भाषा, देखिए अधिक से अधिक भाषा नहीं सिखाना है, समझे। बच्चा अपने बहुभाषावाद में दो या दो से अधिक भाषा सीख लेता है, समझे। लेकिन पहला जो ऑप्शन है कि शिक्षण अधिगम के लिए शिक्षार्थियों की भाषा का उपयोग करते हुए बच्चा को क्या करना है, हमको दूसरा भाषा सिखाना है, समझ गए। तो शिक्षार्थियों की भाषा का उपयोग करते हुए उसको क्या करना है कि उसको दूसरा भाषा सिखाना है, इसलिए मातृ जो मातृभाषा होता है उसमें तो बहुभाषावाद शिक्षा का ऐसा संसाधन है जिसका उद्देश्य क्या है, शिक्षण अधिगम के लिए शिक्षार्थियों की भाषाओं का उपयोग करना। तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा, समझे। यानी एक सौ सात का क्या नंबर हो गया, एक नंबर हो गया। 108 नंबर क्वेश्चन है आपका एक सौ आठ कि किसी पाठ्य सामग्री में कोई विशिष्ट सूचना निकालने के उद्देश्य से उस पाठ्य सामग्री किसी अंश को बारीकी और गहनता के साथ पढ़ने का कौशल कौन सा अवबंधन कहलाता है। देखिए मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि आपको कोई चीज़ को ढूंढना है, ढूंढना है वो चीज़, कोई चीज़ ढूंढना है कि ये चीज़ विशिष्ट मेरे लिए हो सकता है, यूनिक हो सकता है, तो आप क्या कर सकते हैं। वैश्विक मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल स्तर पर, स्थानिक मतलब गांव के स्तर पर, लेन देन तो ये, ये जो तीनों ऑप्शन है ना, देखिए कोई वर्ड मीनिंग आपको मान लीजिए इसमें से दिया हुआ है, आपको लग रहा है कि इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग है, ये हम इसको रख लेते हैं, तो एक अनुमान के आधार पर इसको मान लें कि आ सकता है एग्जाम में। जैसे मान लीजिए आप कोई क्वेश्चन मान लीजिए किताब बुक पढ़ रहे हैं, तो इसमें कहिएगा ना ये वाला क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ सकता है, यानी आप एक तरह का अनुमान लगाइएगा, बात समझे कि नहीं समझे, हाँ ये हो सकता है हमारे एग्जाम में आ सकता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, वही चीज़ करा अनुमानिक इसका आंसर हो जाएगा। किसी पाठ्य सामग्री में कोई विशेष सूचना निकालने के उद्देश्य से उस पाठ्य सामग्री किसी अंश को बारीकी और गहनता के साथ पढ़ने, यानी हम अनुमान लगा रहे हैं कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको हम अच्छा से पढ़ेंगे, समझे, तो इसे हम लोग अनुमानित कौशल कहेंगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा एक सौ आठ का, तो एक नंबर, समझे। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन है कि बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भ में निम्नलिखित जो आपका हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत था उसमें कौन सी बुद्धि भाषा से संबंधित है, समझे। तो स्थानिक बुद्धि आपको पता है कि आता जो कल्पना जो पायलट वगैरह में पाया जाता है, समझे। व्याकरण बुद्धि तो दिया नहीं था, प्रवास सटीकता कुछ नहीं था, तो भाषा मौखिक बुद्धि क्या हो जाएगा इसका जो भाषा से संबंधित है, समझ गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका दो नंबर हो जाएगा, इसका आंसर दो नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ दस नंबर, निम्न में कौन से बहुभाषावाद के लाभ हो सकते हैं, समझे। तो देखिए आपका समृद्ध शब्दावली और प्रभाव प्रभावशाली भाषण एकदम सही बात है, हो सकता है। दूसरा है अन्य संस्कृति के प्रति सहिष्णुता और समान, हम अन्य संस्कृति को भी सही नज़र से देखेंगे, समझे। सीमित रोजगार का अवसर, देखिए ये सीमित नहीं असीमित औजार का अवसर देता है, समझे। तो आपका तीन नंबर क्या हो गया, गलत हो गया। पारिभाषिक जागरूकता, यानी आप एक तरह का जो ऑथेंटिक जो कोई चीज़ का होगा ना, ओरिजिनल डेफिनेशन जो होगा, समझे, जागरूकता जो होगा, समझे, यानी पारिभाषिक क्या होगा, यानी उसके बेहद चीज़ को क्या कर सकते हैं, जागरूक हो सकते हैं, तो ये भी क्या हो सकता है आपका सही होगा, समझे। पारिभाषिक परिभाषा नहीं है, पारिभाषिक है, समझे। पारिभाषिक जागरूकता यानी आप उसके बारे में अच्छा जान सकेंगे, तो यानी आपका तीन गलत है और एक दो तीन सही है, समझे। यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा चार नंबर, एक दो चार सही है, समझ गए। अगला क्वेश्चन है एक सौ ग्यारह नंबर कि वाइगोत्स्की के अनुसार जब कोई बच्चा या बच्ची भाषा की मदद से अपने स्वयं के कार्यों को निर्देशित करते हैं, लेकिन वह भाषा दूसरे के लिए श्रव्य नहीं है, तो उस वाचन को क्या कहते हैं। देखिए वाइगोत्स्की दो तरह के दो तरह के भाषा बात किए थे, एक किए थे निजी भाषा या व्यक्तिगत भाषा, व्यक्तिगत भाषा, दूसरा किए थे साइलेंट स्पीच, यानी उसको बोलते हैं हम लोग आंतरिक भाषा, या इनर स्पीच बोलते हैं। देखिए दोनों में क्या अंतर है। देखिए निजी भाषा या व्यक्तिगत भाषा में बच्चा बोलता है जो दूसरा आदमी उसकी आवाज़ को सुनता है। जैसे हम देखते हैं छोटा बच्चा तीन साल चार साल का रहेगा तो क्या करता है कि अपने आप से बात करते रहता है कि ये काम ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा, तो वो, वो आदमी के वो भाषा क्या होता है कि दूसरा आदमी सुन लेता है क्योंकि बच्चा थोड़ा लाउडली बोलता है, समझे। तो उसे निजी भाषा या व्यक्तिगत भाषा कहते हैं, समझे। और इसी भाषा को पियाजे ने अहम केंद्रित भाषा कहा था, समझे। एक और भाषा के बारे में वाइगोत्स्की बताए हुए हैं, आंतरिक भाषा जिसे इनर या साइलेंट, जो अपने मन में हम बात करते हैं, समझे। अपने मन में जैसे हम लोग हैं जो सियाना होता है वो अपने मन में ऐसे करेंगे तो ये दूसरा व्यक्ति उस चीज़ को नहीं सुनता है। तो वही आपका क्वेश्चन कर रहा है कि वाइगोत्स्की के अनुसार जब कोई बच्चा या बच्ची भाषा की मदद से अपने स्वयं के कार्यों को निर्देशित करता है या करती है, लेकिन वह भाषा दूसरे के लिए श्रव्य नहीं, उस वाचन को क्या कहेंगे? तो इस वाचन को हम लोग क्या कहते हैं? आंतरिक भाषा। वही कहता है कि श्रव्य है तो कौन भाषा हो जाता है? निजी भाषा हो जाता है, समझे। तो ये समझ ये आपका आता है सात साल प्लस में बच्चा में आता है और ये आपका आता है तीन से पाँच साल के बीच में रहता है, समझे। बच्चा स्वयं से इसीलिए बात करता है अपने कार्य को क्या करने के लिए, तो निर्देशित करने के लिए, समझे। याद रखिएगा ये सब क्वेश्चन आपका वीवीआई पूछ देगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाषा विज्ञान की कौन सी शाखा संदर्भ से, देखिए यहाँ पर संदर्भ दे दिया है कि संदर्भ से संदर्भ में भाषा से जुड़ी है। देखिए स्वर विज्ञान तो होगा ना, आकृति विज्ञान होगा नहीं। देखिए अब फंसिएगा आप दो में, अर्थ विज्ञान में और उपयोगिता का विज्ञान में। देखिए भाषा का उपयोग कैसे करना, संदर्भ का मतलब क्या होता है उसके समान, संदर्भ का मतलब क्या होता है कि उसके जैसा मतलब होता है। तो भाषा का जो संदर्भ में जो जुड़ा हुआ है उपयोगिता का कि नहीं, इसका उपयोग हम कहाँ कर सकते हैं उससे रिलेटेड करके। अर्थ मतलब होता है कोई चीज़ हम पढ़ रहे हैं तो उससे अर्थ निकलता है, इस संदर्भ में आपका नहीं होता। अर्थ आप संदर्भ में नहीं निकाल सकते, आपको एग्जैक्ट ही अर्थ निकालना होगा, लेकिन उपयोग आप उसके संदर्भ में कर सकते हैं। बात समझे कि नहीं समझे? तो आप फंसिएगा यहाँ पर कि संदर्भ में मतलब, तो संदर्भ मतलब हो गया कि उससे कोरिलेट करके, तो आपका इससे कोरिलेट करके उपयोग कर सकते हैं, लेकिन अर्थ उसको कोरिलेट करके आप नहीं निकाल सकते। इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ बारह का दो नंबर हो जाएगा, समझ गए। एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन है कि एक सौ तेरह नंबर कि शिशुओं में भाषा के विकास के संदर्भ में कथन और और ब पर विचार करें। कथन अ है कि शैशवावस्था से बच्चे की वाक नली एक वयस्क मानव की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है। देखिए आपको पता है, आप पिच के बारे में पढ़े होंगे, तारातुप जिसे बोलते हैं। तो देखिए छोटा बच्चा है क्या होता है कि जो वाक नली जिसे ट्रेकिया हम लोग बोलते हैं, समझे, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं ट्रेकिया या स्वर यंत्र इसी को बोला जाता है। कि शैशवावस्था में बच्चे की जो स्वर यंत्र या वाक नली होती है एक वयस्क मानव की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है। तब छोटा बच्चा देखिएगा आवाज़ उसका फ्रेश नहीं निकल पाता है, समझे, तो वो चीज़ है, तो सही बात है ये चीज़। अगला है कि छः से बारह महीने के दौरान आप लोग जानते होंगे बबलिंग, जो बच्चा बबलिंग करता है, समझे, वो छः से मतलब छः महीना से स्टार्ट हो जाता है, समझे। इसमें स्वर और व्यंजन दोनों वर्ण बोलेगा बच्चा। तो इस बच्ची की तरह तरह के बल बनाना और दोहराने वाला दोहराव वाला बलबला रहा है, तो क्या है, ये भी सही है, छः से बारह महीना में ये चीज़ होता है, एकदम सही बात है। यानी आपका ए भी सही है, बी भी सही है, यानी आपका अ और ब दोनों सही है, समझे।
अगला क्वेश्चन है, शिशु में भाषा के विकास के सहित हो ही गया। अगला क्वेश्चन है 114 नंबर कि एक बोली मानक बोली का दर्जा पाने के लिए, मानक मतलब एक स्टैंडर्ड, मतलब वो चीज़ सभी जगह जो लागू हो वो चीज़, समझे। तो उसके लिए क्या होना होगा, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसका चयन करेंगे वो उस लायक है कि नहीं है। सहित संहिताकरण मतलब उसमें कुछ नियम कानून है कि नहीं है, कि सोजा ऐसे है। लास्ट में उसका उद्देश्य का निर्धारण करेंगे, तो ये जब तीनों में रहेगा तब उसको हम एक मानक बोली में दे सकते हैं। यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा 114 का एक नंबर हो जाएगा, समझे। 115 नंबर क्वेश्चन है कि बोली के संदर्भ में कथन और कथन ब पर विचार करें। देखिए कथन अ कह रहा है किसी एक किसी देश के एक हिस्से में बोली जाने वाली विविध भाषाओं में से एक प्रकार जो जो क्षेत्रीय बोली के रूप में जानी, एकदम सही बात है। हमारे देश में बहुत सारा भाषा बोली जाती है, उसमें जो क्षेत्रीय जो भाषा होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, बोली कहते हैं, एकदम सही बात है। दूसरा है एक समान शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले लोगों द्वारा विविध प्रकार के उपयोग की जाने वाली भाषा में से एक प्रकार के बोली रूप में जानी जाती है। यानी कह रहा है कि एक समान शैक्षिक, एक समान शैक्षिक पृष्ठभूमि मतलब क्या हुआ कि एक समान आदमी पढ़ने वाला है, एक समान का बताइए विविध प्रकार का हो सकता है, मतलब आपका विविध प्रकार का जो भाषा बोलेगा वो बोली होता है, वो तो हमारा मानक बोली में हम लोग शैक्षिक पृष्ठभूमि हम बोलते हैं, जहाँ एजुकेशनल जहाँ बैकग्राउंड होता है वहाँ क्या हम भाषा में बात करते हैं, बोली होता है एक क्षेत्रीय होता है, आपका कोई गाँव विशेष में ये चीज़ बोला जाता होगा, समझे। तो इसीलिए क्या हो गया, ऑप्शन गलत हो गया। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, और सही है, अब बी क्या है आपका गलत है, समझ गए। यहाँ पर शैक्षिक दे दिया है पृष्ठभूमि ना, समझे, इसीलिए वो नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ पंद्रह नंबर, सोलह नंबर कि पत्नी से जल्दी करो हमें देर हो जाएगी, सहकर्मी से जाने का समय हो गया हमें बैठने के लिए देर हो जाएगी, और तीसरा आपका है कि विशिष्ट नियोजकता से यानी महोदय शाम के चार बज गए हैं और बैठक चार बज के पंद्रह बजे है, क्या अब हमें चलना नहीं चाहिए। भाषण में इन भिन्नता को किस रूप में जानते हैं। देखिए ये जो चीज़ होता है ना, हमारे एक दिमाग में एगो रजिस्टर, देखिए रजिस्टर का मतलब ये नहीं समझिए कि वो किताब वाला रजिस्टर है, रजिस्टर एक ऐसा अथी होता है जिसमें हमको कहाँ कैसे बोलना है वो चीज़ बताया जाता है, समझे। उसमें अपने पत्नी के साथ हमको कैसे बात करना है, समझे। तो ई भिन्नता को किस रूप में जानते हैं, तो रजिस्टर बोलते हैं, समझे। यानी एक तरह का मेंटेन करके रहता है कि कहाँ हमको क्या करना है कि बोलना है, अपने सहकर्मी के साथ कैसे बोलना है, अपने पत्नी के साथ कैसे बोलना है, अपने जो बड़े हैं उनके साथ कैसे बोलना है, समझे। तो वो रजिस्टर में क्या होता है, इसे रजिस्टर बोलते हैं, समझ गए। अगला क्वेश्चन है एक सौ सत्रह नंबर कि समूह वाद विवाद में भाग, वाद विवाद में भाग लेने के लिए भाषा शिक्षक एक शर्त रखता है।
रखता है कि समूह में चार विद्यार्थी कनिष्ठ वर्ग से तथा एक विद्यार्थी वरिष्ठ वर्ग से होना चाहिए, यानी एक जूनियर एक सीनियर होना चाहिए, जो आवश्यकता पड़ने पर कनिष्ठों की सहायता कर सके। तो जहाँ भी बोले सहायता की बात करेगा तो कौन हो जाएगा, वाइगोत्स्की का सिद्धांत हो जाएगा। अब आगे है हम लोग का एक सौ अठारह नंबर कि समूह प्रस्तुति के दौरान यदि किसी विद्यार्थी के द्वारा अनुचित व्यवहार प्रदर्शित किया गया, यानी आप एक समूह मतलब एक ग्रुप अथी चल रहा है, डिस्कशन चल रहा है, और वहाँ पर कोई विद्यार्थी अनुचित व्यवहार प्रदर्शित करता है, तब एक अध्यापक होने आप क्या करेंगे, तो उससे हम क्या करेंगे, बात करेंगे कि तुम ऐसा क्यों किया, समझे। ऐसा नहीं कहेंगे कि अनुशासित ये सब चीज़ आपका ऑप्शन नहीं होगा, समझे। नहीं, आंसर क्या हो जाएगा एक सौ अठारह का आपका दो नंबर। एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि मान्यताओं का वह समूह जो इस बात की व्याख्या करता है कि भाषा संरचनाओं या नियमों का वह समूह है। देखिए जहाँ भी संरचना की बात कर देगा तो संरचनात्मक उपागम हो जाएगा। संप्रेषणात्मक उपागम में तो क्या होता है, जहाँ पर वाचन कौशल का विकास होता है, समझे, तो उसे संप्रेषणात्मक उपागम कहते हैं। अंतःक्रियात्मक उपागम की जहाँ पर दो व्यक्ति एक दूसरे से बातचीत करते हैं उसे अंतःक्रियात्मक वाचन कहते हैं। और निवेश उपागम में क्या होता है कि वहाँ पर भाषा सीखने के लिए क्या होता है, बहुत सारे संसाधन रखे जाते हैं, समझ गए। तो ये हो गया आपका, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझ गए। लास्ट क्वेश्चन है कि संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण के संदर्भ में कथन और कथन पर विचार करें। कह रहा है कि शिक्षक की भूमिका सामान्यतः वाचन के लिए मॉडल होने के बजाय, देखिए आप जानते हैं कि संप्रेषणात्मक कौशल से क्या होता है कि वाचन कौशल का विकास होता है, समझे। तो ये आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, समझे। दूसरा है शिक्षार्थियों को सीखने के व्यक्तिगत, देखिए व्यक्तिगत उपागम का व्यक्तिगत उपागम हुआ तो देखिए वाचन अब दो व्यक्ति के बीच न करते हैं तो अब तो न सुनेगा, व्यक्तिगत आधार पर क्या कहते हैं भाग लेता है, तो व्यक्तिगत से कैसे होगा, तो इसलिए ऑप्शन गलत हो गया, एक नंबर आंसर हो जाएगा, समझे। Thank you.